Rainbow7 चैनल की ओर से मदन गोपाल का सतरंगी नमस्कार। tourist के लिए हमेशा लेटेस्ट जानकारी और यूज़फुल वीडियो लाने वाले चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो में Uttarakhand Himachal Pradesh में snowfall कहां कहां हुआ है वो पूरी डिटेल से बताने वाला हूं और साथ में Atal Rohtang tunnel, Atal tunnel भी नया नाम है, उसके बारे में वो क्लोज क्यों हुई है वो भी बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो पूरा देखिएगा, आपके पूरी जानकारी काम आने वाली है यदि आप यहाँ की यात्रा करेंगे तो। देरी से वीडियो प्रस्तुत करने के लिए मैं सबसे पहले माफ़ी चाहूँगा और थोड़ा सा मैं बिजी चल रहा हूँ, इसलिए थोड़ा आगामी वीडियो भी लेट हो सकता है और आपके लिए मैं समय निकाल कर ये वीडियो प्रस्तुत कर रहा हूँ। और आपको यदि हिमाचल में अच्छे जगह सब जगह घूमे हैं, घुमक्कड़ हैं, तो ये लोकेशन कौन सी है जो आपकी स्क्रीन पर अभी वर्तमान में चल रही है, यदि आपने ज़्यादा एक्सप्लोर किया है तो ज़रूर इस जगह को आप पहचान लेंगे। सबसे पहले हम snowfall की बात करते हैं तो किन्नौर के अंदर snowfall हुआ है और वहाँ उसके कारण है ठंडक बढ़ गई है, इसलिए यदि वहाँ की यात्रा करें, फ़िलहाल तो बंद है, एक नवंबर के बाद ही वहाँ यात्रा प्रारंभ हो पाएगी क्योंकि होटल खुले नहीं है। और किन्नर कैलाश है, वहाँ snowfall हुआ है। चितकुल का थोला की जो माउंटेन रेंज है वहाँ भी snowfall हुआ है। इसके अलावा नाकोरियोपुर गिल है, पू है, निचार है और कल्पा है, वहाँ की जो माउंटेन रेंज है ऊपर वाली, वहाँ snowfall हुआ है। तो इससे क्या होगा कि जो तापमान है वो तीन डिग्री से नीचे चला गया है, जबकि हिमाचल का ही भाग है ऊना, वहाँ का तापमान है थर्टी सिक्स, यानी तापांतर बहुत ज़्यादा आ गया है। Manali में भी snowfall हुआ है, कहाँ कहाँ उसकी बाद में बात करेंगे। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा भरमौर, जनजातीय क्षेत्र भरमौर की जो ऊंचे माउंटेन है वहाँ पर snowfall हुआ है, दो इंच तक हल्का हिमपात हुआ है, इससे ठंड बढ़ गई है। और आपको बता दें कि मैंने फेसबुक मेरा जो पेज है rainbow7 है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, वहाँ देख सकते हैं। वहाँ Manimahesh जो भरमौर से तेरह किलोमीटर की दूरी पर अवस्थित है, तो वहाँ snowfall हुआ है, उसका वीडियो मैंने डाला है और वहाँ उसका लिंक मैं यहाँ नहीं लगा रखी नहीं कारण से, तो आप वहाँ आप देख सकते हैं। और आपको बता दें मैं कि वहाँ snowfall हो गया तो इलाके में ठंड बढ़ बढ़ गई है। और साथ में बता दें कि जो Manali है, Manali का ऊंची चोटियां हैं वहाँ snowfall हुआ है, जैसे सेवन सिस्टर है, लद्दाख की पीक है और देवटीबा है, व्यास कुंड जहाँ से व्यास नदी का उद्गम है, दसोहर भृगु जो पीक है, हमटा पास है, हमटा पास के मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं और एक पॉपुलर डेस्टिनेशन है। यदि आप वहाँ एक्सप्लोर नहीं किया, ट्रैकिंग के द्वारा भी जा सकते हैं, बहुत ही प्यारी जगह है। तो ये सामने जो आपको दृश्य दिखाई दे रहा है वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा, ये Mani Mahesh का। तो यहाँ ये आपको मैंने हिंट दे दिया कि रोड कौन सी हो गई, आप समझ गए होंगे। तो ये वीडियो लंबा हो सकता है, लेकिन जो यहाँ के नज़ारे हैं ना वो बहुत ही चित्ताकर्षक, बहुत ही शानदार है। और जो सड़क है बहुत ही ढालू किस्म की है और थोड़े से एक्सपर्ट ड्राइवर है वो ही आए तो ठीक रहेगा। तो यहाँ से आपको ए, मैं Mani Mahesh कैलाश के दीदार कर रहा हूँ। स्क्रीन के पर कैसा दिखाई दे रहा है, बादलों की ओट में साफ नहीं दिखाई दे रहा है, फिर भी यहाँ दर्शन कीजिएगा Mani Mahesh कैलाश के। तो यहाँ snowfall हुआ है और इसके वीडियो, लेटेस्ट वीडियो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ Facebook page पर, उसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। अब हम बात करना चाहेंगे Uttarakhand की। यदि आप Uttarakhand में यात्रा कर रहे हैं तो वहाँ भी snowfall हुआ है, इसलिए गर्म कपड़े साथ में ले जाएं। तो बद्रीनाथ के आसपास snowfall होने के खबर हमें मिली है और माणा माणा विलेज है, फेमस जगह है, वहाँ भी जो चाइना बॉर्डर पर अवस्थित है वहाँ भी snowfall हुआ है। इसलिए आप वहाँ की यात्रा कर रहे हैं तो गर्म कपड़े पहन लें और वहाँ सफ़ेद चादर बिछ गई है, इसलिए वहाँ की यात्रा करते समय ये ज़रूरी सावधानी रखें। मैदानों के अंदर भी थोड़ी थोड़ी ठंड का एहसास होने लग गया होगा, यहाँ तो फुल सर्दी आ गई है। टेम्परेचर जहाँ snowfall होता है वहाँ शून्य के आसपास हो जाता है, बहुत ही अच्छा एंजॉय होता है। यदि आपने एंजॉय किया तो अपना अनुभव ज़रूर शेयर कीजिएगा कि snowfall का एंजॉय कैसा रहता है। यदि आप Uttarakhand की यात्रा करना चाहते हैं तो उसके नियम है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, उसमें पूरा समझाया गया। वैसे ही वीडियो लंबा हो रहा है। और यदि आप हिमाचल बिना रोक टोक यात्रा करना चाहते हो तो आपका स्वागत है। और किन्नौर और स्पीति में आपका एंट्री अलाउ नहीं है क्योंकि वहाँ होटल खुले नहीं है, इसलिए आप वहाँ की यात्रा फ़िलहाल नहीं कर सकते हैं। अब हम बात करें Atal tunnel Rohtang tunnel की, तो वो क्लोज क्यों कर दिया गया है? तो आपको बता दें कि इसकी उद्घाटन की नई डेट आ गई है तीन अक्टूबर को। यह जो टनल है वो राष्ट्र को समर्पित कर दी जाएगी। इसलिए मैं बीआरओ को सबसे पहले और जो सेना है उसको सैल्यूट करना चाहूँगा, जो इस टनल को प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से इस निर्माण कार्य में जो भागीदार रहा है उसको जय हिंद भी करना चाहूँगा। तो सबसे पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब है वो इसका जो मनोबल बढ़ाने के लिए यहाँ के जो सैनिक है या जो स्टाफ है उनको संबोधित करेंगे तीन अक्टूबर को, क्योंकि तीन अक्टूबर को ये राष्ट्र को समर्पित होने वाली है, ये नई डेट है। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन अक्टूबर को यहाँ Manali के शासकीय संस्थान के अंदर लैंड करेंगे और वहाँ से सोलांग वैली होते हुए इस टनल के थ्रू लाहौल स्पीति का जो सिसु विलेज है वहाँ पहुँचेंगे और इस जो टनल है इसका उद्घाटन करेंगे। इस कार्यक्रम में ज़्यादा भीड़ नहीं रहेगी, उसको सीमित किया गया है, ये विशेष ध्यान रखेंगे। तो आपको बता दें कि ये बंद क्यों की गई, ये बंद इसलिए की गई है कि इसका उद्घाटन होने वाला है। सुरक्षा की दृष्टि को मद्देनज़र रखते हुए इस टनल को बीआरओ ने अपने क्षेत्राधिकार में ले लिया है और इसलिए इसमें टनल के भीतर कोई वाहन आ जा नहीं सकेंगे। और उद्घाटन होने के बाद जैसा बीआरओ अधिसूचित करेगा या इन्फॉर्मेशन देगा वो चैनल के माध्यम से आपको मैं पहुंचा दूंगा। इसलिए ये टनल है पूर्णतया बंद है। इसलिए आप जब यहाँ की यात्रा करना चाहें तो ज़रूर चैनल को चेक करते रहें, आपको अपडेट मिलती रहेगी। तो और Manali से संबंधित, हिमाचल से संबंधित कोई भी लेटेस्ट खबर है, Uttarakhand से संबंधित है, वो आप यहाँ इस चैनल पर मिलती रहेगी। इसलिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। ये वीडियो कैसा लगा है ज़रूर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और हमारा Facebook page है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, उसको भी फॉलो कीजिएगा।